अस्सलाम वालेकुम, welcome to smart Taleem. जैसे कि लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने चैप्टर नंबर एट को स्टार्ट किया था, तो आज हम डिस्कस करते हैं कि alkane, अल्कीन और alkyne को नाम कैसे देना है। ये लेक्चर को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहले हम nomenclature के रूल्स पढ़ेंगे और alkane की नेमिंग के हवाले से डिस्कस करेंगे, और सेकंड लेक्चर के अंदर हम लोग अल्कीन और alkyne की नेमिंग के हवाले से बात करेंगे। nomenclature बहुत ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और लास्ट ईयर ये एक लॉन्ग क्वेश्चन की सूरत में भी आ गया हुआ था, इसीलिए तमाम रूल्स को बहुत ही ध्यान से और बहुत ही एहतियात के साथ सुनिएगा और उसको इम्प्लीमेंट भी कीजिएगा अपनी मुख्तलिफ डिफरेंट एग्जांपल्स जो कि बुक में मौजूद हैं उसको लेकर। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर जिसका नाम है nomenclature of alkane, alkene and alkyne. Nomenclature of alkane, alkane के बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि दो तरह के नेमिंग्स होती हैं, एक कॉमन और ट्राइवियल नेम्स होते हैं और एक आईयूपैक नेम होता है। कॉमन और ट्राइवियल नेम्स क्या होते हैं कि शुरू में हम लोग कंपाउंड्स को नाम दिया करते थे on the basis of their history, उसकी हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली उसको नाम दे दिया, the method of preparation, उसको जिस मेथड से प्रिपेयर किया गया उसको मद्देनज़र रखते हुए उसका नाम दे दिया जाता था, या फिर name of the person working on it, जो पर्सन उस उस चीज़ के ऊपर काम कर रहा होता तो वो पर्सन उसको नाम दे देता था। मिसाल के तौर पर the name marsh gas was given to methane. जो मीथेन है उसको मार्श गैस कहा जाता था। क्यों उसको मार्श गैस कहा जाता था? Because it was found in marshy place, क्योंकि वो मार्शी प्लेस के अंदर पाई जाती थी, यानी ऐसी जो गंदली टाइप की जगहें होती हैं वहाँ से ये गैस प्रोड्यूस होती है, इसीलिए हम उसको मार्श गैस का नाम दे देते थे। सेकंड हमारे पास एक और एग्जांपल नहीं तो acetic acid derived its name from vinegar. Acetic acid क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये विनीगर से ही इसका नाम ड्राइव हुआ है, और विनीगर को लैटिन वर्ड में एसिटम कहा जाता है और उसका इंग्लिश में मतलब बनता है विनीगर, यानी कि सिरका। Barbituric acid after Barbara. Barbituric acid को एडोल्फ वॉन बायर ने जो है वो प्रिपेयर किया था, लेकिन उसने इसका नाम एक लेडी साइंटिस्ट के नाम पर रख दिया जिसका नाम था बारबरा, तो उसके नाम पर इसको बारबिट्यूरिक एसिड कहा जाता है। यानी कि कोई भी वे वो इस्तेमाल कर लेते थे नाम देने के लिए। alkane के लिए हम देख लेते हैं कि इनका जो नॉर्मल कॉमन नेमिंग्स हैं वो क्या हैं। The, the root word is derived from the Greek or Latin numerals indicating the number of the carbon atoms in a molecule, and the name is completed by adding ane as a suffix.
हम क्या करते हैं, कोई लैटिन या ग्रीक वर्ड का इस्तेमाल कर लेते हैं कार्बन एटम्स की तादाद बताने के लिए और एंड पर एन लगा देते हैं। मिसाल के तौर पे मीथेन, मैथा जो वर्ड है वो एक ग्रीक वर्ड है और उसका मतलब होता है कि वो एक कार्बन को डोमिनेट कर रहा है और आगे एन लगाने का मतलब होता है सफिक्स में कि ये alkane है। इसी तरह एथा, अब एथा का मतलब है हमारे पास दो कार्बन होंगे और एन लगा होने का मतलब है कि उसमें सिंगल बॉन्ड मौजूद है। The prefix N iso neo are however to differentiate between isomers. हम कॉमन नेमिंग के अंदर एन आइसो और नियो का वर्ड भी इस्तेमाल करते हैं ताकि ये बताया जा सके कि ये स्ट्रेट है या ये ब्रांच है या ये किस तरह है, तो हम एन आइसो या नियो वगैरह को भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास कुछ डिफरेंट एग्जांपल्स भी हैं। इन शॉर्ट आप alkane को methane, ethane, propane, N का वर्ड यूज़ करके, आइसो, नियो वगैरह का वर्ड यूज़ करके एक्सप्लेन कर सकते हैं इनकी कॉमन नेमिंग के अंदर। अब हम कॉमन नेमिंग देख लेते हैं अल्कीन के लिए। तो alkene are similarly named by replacing the ending ane of the name of the alkane with ylene. अब हम यानी कि अल्कीन की अगर कॉमन नेमिंग की बात करते हैं तो बिल्कुल वैसे ही नाम देंगे, लेकिन हम यहाँ पे एन नहीं लगाएंगे बल्कि वाइलिन लगा देंगे। जैसे कि आपको एक टेबल के अंदर मुख्तलिफ एग्जांपल्स दिखाई गई हैं, तो इसमें आपने जस्ट कॉमन नेमिंग के ऊपर फोकस करना है। तो कॉमन नेमिंग में दो कार्बन वाले को क्या कहेंगे, एथाइलिन, तीन वाले को क्या कहेंगे, प्रोपाइलिन, और चार कार्बन वाले को क्या कहेंगे, अल्फा ब्यूटाइलिन। अल्फा क्यों कहा गया? क्योंकि बिल्कुल स्टार्ट में डबल बॉन्ड है ना पहले नंबर पर, और अगर दूसरे नंबर पर डबल बॉन्ड होगा तो बीटा ब्यूटाइलिन उसको कहेंगे, और अगर ब्रांच में स्ट्रक्चर आ जाएगा तो आप उसको आइसो ब्यूटाइलिन कहेंगे, यानी आइसो का वर्ड आप लगा देंगे। तो ये कॉमन नेमिंग है अल्कीन के हवाले से। डियर स्टूडेंट्स, कॉमन नेमिंग इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती है, बट फिर भी आपको आइडिया होना चाहिए। अब हम देखते हैं इनकी प्रॉपर IUPAC नेम जो कि इंटरनेशनल रूल्स के तहत दिया जाता है और तमाम कंट्रीज़, तमाम साइंटिस्ट उसको फॉलो करते हैं। IUPAC नेम्स में each different compound should have a different name, हर एक कंपाउंड का डिफरेंट नेम होना चाहिए। तो इसके बहुत से रूल्स हैं, तमाम रूल्स को आपने ध्यान से और बहुत ही अच्छे तरीके से सुनना है। तो सबसे पहले जो रूल्स एंड रेगुलेशंस देखेंगे वो हैं आपके लिए alkane के लिए। तो IUPAC नेम्स के जो रूल्स हम देख रहे हैं वो हैं alkane के हवाले से। सबसे पहला रूल है locate the longest continuous chain of the carbon atom. This chain determines the parental name for the alkane. अब क्या मतलब, हम हम एक स्ट्रक्चर देखते हैं, तो ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर आ गया है। सबसे पहले आपने क्या काम करना है, स्ट्रक्चर में लॉन्ग चेन को देखना है कि इसकी लॉन्ग चेन कैसे बन सकती है। अगर मैं बिल्कुल स्ट्रेट चला जाऊं तो मेरे ख्याल से ये लॉन्ग चेन नहीं बनेगी, इसीलिए मुझे कहाँ जाना चाहिए, ब्रांच की तरफ भी जाना चाहिए। मिसाल के तौर पर मैं नंबरिंग देकर दिखाता हूँ, one two three four five six seven. अभी आपके पास क्या आ गई, लॉन्ग चेन आ गई। तो आपने सबसे पहला काम जो करना है वो लॉन्ग चेन को लोकेट करना है कि आपके पास लॉन्ग चेन कैसे बनेगी। अच्छा, अब इसकी नंबरिंग यूं भी दी, दी जा सकती है, जैसे कि one two three four five six seven. अब ये नंबरिंग गलत है और मैंने भी इसको रेड कलर से दिखाया है ताकि आपको ये बता सकूं कि ये गलत है। अब ये गलत क्यों है, नंबर टू रूल देख लेते हैं। Number the longest chain beginning from the end of the chain near the substituent. आपको चेन वहाँ से स्टार्ट लेनी है जहाँ पे आपको सब्सटीट्यूएंट करीब नज़र आए। अब सब्सटीट्यूएंट क्या होता है? सब्सटीट्यूएंट वो चीज़ है जो चेन का हिस्सा ना हो, तो यानी कि वो जो मिथाइल कॉर्नर वाला मिथाइल है वो चेन का हिस्सा नहीं बना, वो काउंटिंग में नहीं आया, तो वहाँ उसको सब्सटीट्यूएंट कहेंगे। तो आप काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट करेंगे? वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ से आपको सब्सटीट्यूएंट करीब में पड़ता हो। तो इसीलिए जो ग्रीन कलर की नंबरिंग है वो सही है और जो रेड कलर की नंबरिंग है वो गलत है। तो हम इसको दोबारा से एक दफ़ा नंबर दे लेते हैं। तो आपने स्टार्ट करना है जहाँ पे सब्सटीट्यूएंट करीब है, तो one two three four five six seven, और ये जो अनबॉक्स किया गया है ये है आपका सब्सटीट्यूएंट जो चेन का हिस्सा नहीं बना। इसको नाम देने के लिए डियर स्टूडेंट्स एक छोटा सा स्केच देख लेते हैं कि सबसे पहले लोकेंट आना चाहिए, यानी कि लोकेशन ऑफ सब्सटीट्यूएंट, सब्सटीट्यूएंट कहाँ पर लगा हुआ है उसकी लोकेशन, तो थ्री पर लगा हुआ है तो थ्री का वर्ड आ जाएगा, साथ में हाइफन आएगा, लाइन लाइन आ जाएगी, फिर सब्सटीट्यूएंट है कौन सा वो बता देंगे आप, और फिर फाइनली आप ये बता देंगे कि पेरेंट चेन कितने कार्बन की है और वो एन है, ईन है या आइन है। तो जैसे कि इसका नाम आप क्या देंगे, इसका नाम दिया जाएगा थ्री मिथाइल हेप्टेन, थ्री उसके बाद हाइफन फिर मिथाइल, यानी थ्री पर क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है, और टोटल कार्बन की चेन कितनी है, हेप्ट की, और एन क्यों आया है बीच में, क्योंकि सबके बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है जो कि alkane को जाहिर कर रहा है। तो ये दो रूल्स मेरे ख्याल से आपको समझ आ गए होंगे। उसके बाद हम अपना नेक्स्ट रूल देख लेते हैं कि when two or more substituents are present, give each substituent a number corresponding to its location on the longest chain. जितने भी substituent होंगे उनको उस हिसाब से नाम दे दीजिएगा। सिंपल सा रूल है। आपके सामने एक एग्जांपल है, इसकी काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, one two three four five six. अब अगर बिल्कुल स्ट्रेट जाएंगे तो भी सिक्स चेन है और अगर आप नीचे की तरफ आएंगे तो भी सिक्स चेन है। इसका मतलब है कि आप किसी भी तरफ जा सकते हैं। आपको दिखाने के लिए मैंने ड्रॉ किया था, बाद में उसको मिटा दिया गया। आप कहीं भी जाएंगे आपका नाम गलत नहीं होगा। इसमें सब्सटीट्यूएंट देख लेते हैं। आपके पास एक सब्सटीट्यूएंट ये अनबॉक्स किया गया, एक सब्सटीट्यूएंट ये, इसका नाम दे लेते हैं। नाम है हमारे पास है फोर इथाइल। अब देखिए जो दो कार्बन वाला होता है उसे इथाइल कहते हैं।
अब अब टू पर लगा है मिथाइल, फोर पर लगा है इथाइल। आपके माइंड में आएगा कि पहले मिथाइल को लिखना चाहिए फिर इथाइल को लिखना चाहिए, लेकिन ऐसे नहीं है। आपने जो सब्स्टिट्यूएंट की नेमिंग करनी है वो अल्फ़ाबेटिकली करनी है। अल्फ़ाबेटिकली का मतलब है कि जो इथाइल है वो ई से स्टार्ट होता है और मिथाइल एम से स्टार्ट होता है, तो ई पहले आना चाहिए अल्फ़ाबेटिकली, तो इसीलिए आप इसको पहले लिखेंगे। तो फोर मिथाइल, फिर क्या लिखा जाएगा टू मिथाइल, और फिर चेन की लेंथ लिखी जाएगी जो कि क्या है, हेक्सेन है, यानी कि छः कार्बन वाली। तो रूल क्या है हमारे पास कि substituent must be listed alphabetically, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगेन हमारे पास रूल है कि when two substituents are present on same carbon atom use the use that number twice। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हमारे पास जो स्ट्रक्चर दिया गया है इसकी नेमिंग कर लेते हैं। तो नेमिंग में one two three four five six छः कार्बन की हाईएस्ट लॉन्गेस्ट चेन बन रही है हमारे पास, और हम देख लेते हैं इसमें सब्स्टिट्यूएंट कौन कौन से हैं। एक सब्स्टिट्यूएंट ये है और एक सब्स्टिट्यूएंट मिथाइल है। तो डियर स्टूडेंट्स आप इसको क्या नाम देंगे, थ्री इथाइल। फिर आपने फ़ौरन मिथाइल नहीं लिखना बल्कि दोनों को अलग अलग नंबर देना है, ये रूल बता रहा है। मिसाल के तौर पे आप पहले लिखेंगे थ्री इथाइल, फिर लिखेंगे थ्री मिथाइल, यानी हर एक के लिए अलग अलग नंबर यूज़ करेंगे, चाहे वो सेम कार्बन के साथ ही क्यों ना अटैच्ड हों। इसका क्या नाम आ जाएगा हमारे पास, three ethyl three methyl hexane. उसके बाद हम नेक्स्ट रूल देख लेते हैं। हमारे पास जो नेक्स्ट रूल है, When two or more substituents are identical, indicate this by the use of the prefix di, tri, tetra and so on. Commas are used to separate numbers for each other. क्या मतलब इसका, एग्जाम्पल से देख लेते हैं। ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर है, इसकी नेमिंग करते हैं वन टू थ्री फोर। जो चेन में नहीं है वो सब्स्टिट्यूएंट है, ये आपके सामने सब्स्टिट्यूएंट्स ड्रॉ हो गए। अब इसका नाम, अब चूंकि सब्स्टिट्यूएंट एक जैसे हैं तो इसीलिए आप आसानी के लिए टू मिथाइल थ्री मिथाइल ना लिखें, बल्कि यूं कर लें आप इसको two comma three di methyl कर लें, तो two comma three hyphen di methyl butane इसका नाम हो जाएगा। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर है, इसकी काउंटिंग करते हैं वन टू थ्री फोर। आप स्ट्रेट भी चले जाएं, ब्रांच भी चले जाएं, आपका नाम गलत नहीं होगा, कोई इशू नहीं होगा। तो आ, मैंने स्ट्रेट लिखा है वन टू थ्री फोर, और इसमें सब्स्टिट्यूएंट्स देख लेते हैं। ये चारों के चारों जो चेन में नहीं आए ये सब्स्टिट्यूएंट्स हैं। तो आप इसका नाम क्या लिखेंगे, टू टू फिर थ्री थ्री टेट्रामिथाइल ब्यूटेन। तो बजाय अलग अलग लिखने के टू मिथाइल टू मिथाइल फिर थ्री मिथाइल थ्री मिथाइल अलग अलग लिखने के बजाय आप इसको कंबाइन भी कर सकते हैं अगर आपके सब्स्टिट्यूएंट्स एक जैसे हैं तो।
तो ये रूल भी बहुत ज़्यादा आसान था। हम इसके बाद नेक्स्ट रूल देख लेते हैं। When two chain of equal length compete for selection as the parent chain, choose the chain with the greater number of substituents. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल है, इसको ध्यान से सुनिएगा। आपके सामने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ हुआ हुआ है। इस स्ट्रक्चर में हम इसकी सबसे पहले नेमिंग करते हैं। तो नेमिंग में हमारे पास one two three four five six seven, सात कार्बन की चेन है। इसकी नेमिंग यूँ भी की जा सकती है फाइव सिक्स सेवन, जो कि आपको रेड कलर से शो किए गए हैं। अब ये रेड कलर वाले गलत हैं, क्यों गलत हैं उसकी वजह ध्यान से सुन लीजिएगा कि अगर मैं रेड कलर वाले को कंसिडर कर लूँ तो हम देखते हैं कि हमारे सब्सटीट्यूएंट्स की तादाद कितनी बनती है, एक, दो एंड थ्री, तीन सब्सटीट्यूएंट हमारे पास बनते हैं अगर रेड कलर वाले को कंसिडर कर लिया जाए। इसी तरह मैं इसको दोबारा ड्रॉ रीड्रॉ करता हूँ और हम इसकी काउंटिंग करते हैं जैसे कि पहले की गई थी बिल्कुल स्ट्रेट में। तो अब हम देखते हैं इसके सब्सटीट्यूएंट्स कितने बनते हैं, वन टू थ्री फोर। तो इसके कितने सब्सटीट्यूएंट्स बनते हैं, फोर सब्सटीट्यूएंट्स बनते हैं। तो पहले जो आपने लॉन्ग चेन सेलेक्ट की थी उसमें सब्सटीट्यूएंट्स कम बन रहे थे, ये जो लॉन्ग चेन है इसमें सब्सटीट्यूएंट्स ज़्यादा बन रहे हैं। तो आपने कोशिश ये करना है कि वो चेन सेलेक्ट करनी है जिसमें ग्रेटर नंबर ऑफ सब्सटीट्यूएंट्स हों। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, टू थ्री फाइव, तीन पोजीशंस पर आपका मिथाइल लगा हुआ है तो ट्राई मिथाइल हो जाएगा। और फोर पर आपका क्या लगा हुआ है, प्रोपाइल लगा हुआ है, चूँकि स्ट्रेट है इसीलिए आप इसको एन प्रोपाइल कहेंगे। और चेन की लेंथ क्या है आपके सामने, सात कार्बन वाली, तो आप इसको हेप्टेन कह देंगे। लास्ट हमारे पास जो रूल है ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिएगा कि when branching first occurs at an equal distance from either side of the longest chain, choose the name that gives the lower number at the first point of difference. इन लफ्ज़ों को समझने के लिए आप ध्यान दीजिएगा स्ट्रक्चर के ऊपर। तो अगर आप स्ट्रक्चर देखें हमारे पास तो इसकी काउंटिंग स्टार्ट करते हैं हम one two three four five six, ये काउंटिंग स्टार्ट की गई है। अब लेफ़्ट और राइट दोनों साइडों पर जो सब्सटीट्यूएंट है वो बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस पर है, तो इसीलिए इसकी काउंटिंग यूं भी की जा सकती है one two three four five six. अब मैंने इसको रेड कलर में शो किया है, यकीनन इसमें कोई ना कोई गलती है। अब गलती क्या है वो रूल के अकॉर्डिंगली हम देखेंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करते हैं ग्रीन वाली नंबरिंग की, तो ग्रीन वाली नंबरिंग के अकॉर्डिंगली इसका जो नाम बनेगा वो नाम ये बनेगा, टू पर मिथाइल है, थ्री पर भी है और फाइव पर भी है, तो इकट्ठा लिख देते हैं two three five tri methyl hexane. और अगर मैं रेड वाले के अकॉर्डिंगली इसकी नंबरिंग करता हूँ तो रेड वाले के अकॉर्डिंगली इसकी नंबरिंग क्या हो जाएगी, टू Four five tri methyl hexane, क्योंकि उसके टू और फोर और फाइव पर मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं। अब रूल ये कहता है कि लॉन्गेस्ट चेन है वो आपने ऐसे सेलेक्ट करनी है कि आपका लोअर नंबर आना चाहिए at the first point of difference. यानी यहाँ पर आपके पास क्या आ रहा है टू थ्री, और रेड कलर वाले में आपके पास क्या आ रहा है टू फोर, वो वो डिफरेंस ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, तो लोअर डिफरेंस आपने सेलेक्ट करना है। इन शॉर्ट इसको बहुत ही ईजी वे में मैं आपको अगर बताऊँ तो आपने यूँ करना है कि जिस तरफ ज़्यादा सब्सटीट्यूएंट आपको नज़र आ रहे होंगे आपने काउंटिंग वहाँ से स्टार्ट कर लेनी है, तो वो ऑटोमेटिकली आपको लोअर नंबर देकर जाएगा और आपका नाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो जो two four five tri methyl है वो आपका गलत होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपको इसके तमाम रूल्स एंड रेगुलेशंस को समझ आ गए होंगे। तो आप बस इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा एक्सरसाइज में जो आपको दिए गए हैं एग्जांपल्स वगैरह, और बुक के अंदर भी नेमिंग दी गई है, तो तमाम एग्जांपल्स को अच्छे तरीके से कीजिएगा तो आपको किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं आएगी। बस इन रूल्स को ध्यान में रखिएगा। और ये लास्ट टाइम लॉन्ग क्वेश्चन भी आ गया था, तो इसीलिए इसको एज ए लॉन्ग भी आपने तैयार करना है रूल्स को। खुदा हाफिज़।